नमस्कार, हेल्थ इंडिया चैनल में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ काव्या अंडा खाना सेहत के हिसाब से काफी लाबदायक माना जाता है क्योंकि इसमें प्रोटीन की मातरा अधिक होती है आईए आज इस वीडियो में बताते हैं कि हमें एक दिन में कितने अंडे खाने चाहिए ताकि हमें प्रोटीन भी मिल जाए और अनावश्यक चर्बी भी ना बट पाए दरसल अंडे में दो हिस्से होते हैं एक हिस्सा पूरा सफेद होता है वहीं दूसरा हिस्सा बीच में होता है जो पीले रंका होता है इसे हम योक भी कहते हैं अंडे के दोनों हिस्सों के अलग-अलग फायदे हैं ऐसे में यह जान लेना चाहिए कि किस हिस्से को हमें कब इस्तमाल करना चाहिए बता दे कि अंडे की सफेद वाले हिस्से जिसे हम उजला हिस्सा भी कहते हैं उसमें केवल और केवल प्रोटीन होता है यही वज़ा है कि जिम जाने वाले लोग या कसरत करने वाले लोग यही हिस्सा खाते हैं एक अंडे के उजले वाले हिस्से को खाने से 4-5 ग्राम प्रोटीन मिलती है वहीं पीला यानी योग वाला हिस्सा खाने पर हमें 6 ग्राम चरबी और 1 ग्राम के आसपास प्रोटीन मिलता है इसका मतलब यह है कि हम पूरा अंडा खाते हैं तो हमें 5-6 ग्राम प्रोटीन और 6 ग सरीर के लिए दैनिक कोलेस्ट्रॉल के मात्रा 200 मिलिग्राम के अंदर होनी चाहिए। ऐसे में अगर हम रोजाना 5 अंडे खाते हैं तो हमें 475 मिलिग्राम कोलेस्ट्रॉल मिलेगा जो दैनिक मात्रा से दो गुना से भी अधिक है। वहीं यदि आप प्रती दिन ऐसे ही 5 अंडे खाते रहेंगे तो कुछी दिनों में आपका कोलेस्ट्रॉल की संख्या बढ़ जाएगी। इससे आपको कई प्रकार की बिमारिया भी हो सकती हैं जो मुख्यता दिल को प्रभावित करता है। यानि अगर आप रोजाना 5 अंडे खा रहे हैं तो आपको हिर्दसंबंधी परिशानिया हो सकती हैं। आप दिल के मरीज भी हो सकते हैं। विशेशग्यों के मुताबित एक अंडा या उससे अधिक दो अंडे खाने के बाद उसका पीला वाला हिस्सा निकाल कर आप रोजाना 4-5 अंडे खा सकते हैं। लेकिन पीले वाले हिस्से के साथ 2-10 अंडे खाने पर आपको कई बिमारियों का खत्रा हो सकता है। इसलिए विशेशग्य एक बार में 4-5 उजले हिस्से से जादा सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि एक समय पर हमारी सरीर 25 ग्राम से जादा प्रोटीन नहीं पचा सकती है। तो फिल्हाल के लिए खबर में इतना ही चैनल को सब्सक्राइब करें, फेस्बुक पेज को लाइक करें, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।